नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि अरा आई जॉप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है अरा आई जॉप को आखों में कैसे डालना चाहिए और अरा आई जॉप की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकत हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि अरा आई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अरा आई जॉप का उप्योग आखों में सूखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए अरा आई जॉप का उप्योग किया जाता है इसके आखों में जलन और खुजरी होने से बचाव करती है और आखों में नमी को बनाए रखती है अरा आई जॉप में आर्टिफीसियल आसू होते हैं जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में इंफेक्शन को होने से रोकते हैं आखों की लेसिक सर्जरी या आखों में दर्द होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पड़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ने या कंप्यूटर पर काम करने में परेशानी होना, आ रिप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में अरा आई जॉप की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन अरा आई जौप को आखों में डालने के बाद आखों की द्रिष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है. यदि किसी व्यक्ति को अरा आई जौब को आखों में डालने के बाद आखों में जलन, खुजली और आखों में लानपन की समस्या ज्यादा होती है या लगातार बनी रहती है तो ऐसी स्थिती में आपको डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए क्योंकि आपका डॉक्टर अरा आई जॉप को बंद करने की सला दे सकता है अब हम डिसकस करेंगे की अरा आई जॉप को कितनी बार आखों में डालना रेक्मेंडेर होता है ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर अरा आई जॉप को दिन में दो से लेकर तीन बार आखों में डालने की सला देते हैं लेकिन अरा आई जॉप की दोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको अरा आई जॉप को आखों में डालने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि अरा आई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए अरा आई जॉप को आखों में डालने के बाद अरा आई जॉप के धकन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए और अरा आई जॉप की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आखों में इंफेक्शन हो सकता है अरा आई जॉप प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी अरा आई जॉप का उप्योग करना सुरक्षित है इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को अरा आई जॉप को आखों में डालने की सला दे सकते हैं विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका अरा आई जॉप से संबन्भित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं